हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आप जितना ज़्यादा US के पॉलिसीज और इसके एक्शन को पढ़ेंगे, आप उतना ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे ये कहने में कि US से बड़ा हिपोक्रेट कोई भी नहीं हो सकता है इस पूरे दुनिया में। US अगर आपका तारीफ करता है तो आप समझ जाना कि US आपसे काम निकालना चाहता है, और अगर आप US से बहुत डिस्टेंस मेंटेन करते हैं तो पॉसिबिलिटी काफ़ी हाई हो जाता है कि ये किसी भी तरीके से आपको ये बता दे कि आप ग्लोबल थ्रेट हैं और आपके देश के ऊपर sanctions लगा दिया जाए। भारत और Iran के बीच में Chabahar port डेवलपमेंट के ऊपर बात चल रही थी, जिसमें आगे बढ़ते हुए भारत और Iran 10 साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं। अब ये बात जैसे ही US को मालूम पड़ता है वैसे ही US डायरेक्टली नाम लेके तो नहीं, लेकिन इनडायरेक्टली कहता है कि अगर कोई भी देश Iran के साथ बिजनेस करता है तो वो सैंक्शन को इन्विटेशन देता है। क्या है ये पूरा मामला और मैंने क्यों कहा कि US से बड़ा हिपोक्रेट या इनसे बड़ा मतलबी कोई नहीं है, इस वीडियो में हम जानेंगे। मगर आगे बढ़ो इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सो, किसी भी चीज़ को समझने का जो सबसे अच्छा तरीका होता है वो होता है मैप के जरिए। यहाँ पे है Chabahar port और यहाँ पे है ग्वादर पोर्ट। भारत 2003 से इंटरेस्टेड है Chabahar port को डेवलप करने के लिए और अभी तक 100% डेवलप नहीं हो पाया है, लेकिन हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक ऑपरेशनल हो गया है। अगर किसी भी तरीके से Chabahar port का एक्सेस भारत अच्छे से करता है तो एक जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट काम होगा हमारे लिए वो ये होगा कि हमारे संबंध Iran के साथ और मजबूत होंगे। तो कहने का मतलब है क्योंकि भारत एक बहुत ही बड़ा देश है तो जो हमारा एनर्जी रिक्वायरमेंट है ये हम अलग-अलग देशों से खरीदेंगे ताकि हमारा जो डिपेंडेंसी है वो किसी एक दो देश के ऊपर ना रहे। और उसके बाद अगर आप इस मैप को बहुत ही अच्छे से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अगर Iran में हमारा एक्सेस मिल जाता है तो चांसेस काफी हाई हो जाते हैं कि हम अफगानिस्तान के साथ भी डायरेक्टली उनके सरकार के साथ डील कर सकें और हो सके तो हम तुर्कमेनिस्तान तरफ भी हम जा सकें। सो कहने का मतलब है कि हमारे पास और भी ऑप्शंस खुल जाएंगे। ये 24 मार्च का आर्टिकल है इसी साल का, जहां पे आप देख सकते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ कनाडा ने एयरबस को रशियन टाइटेनियम यूज करने का परमिशन दे दिया। जैसा कि हम सभी को पता है कि रशिया और यूक्रेन लगभग ढाई सालों से वॉर में है, जहां पे रशिया के ऊपर 16,000 से भी अधिक sanctions लगाए गए हैं और इन सब sanctions लगाने में जो सबसे आगे खड़ा था वो था कनाडा। और आज यही कनाडा है जो एयरबस को ये कह रहा कि आप रशिया से टाइटेनियम परचेस करें और उसका आप इस्तेमाल करें। तो एक बहुत ही बेसिक सवाल आ सकता है दिमाग में कि फिर ये किस टाइप का सैंक्शन इंपोज किया गया है यूरोपियन कंट्रीज, कनाडा और US के द्वारा, जहां पे आप अपने मतलब का चीज खरीद रहे हैं, लेकिन अगर वहीं कोई दूसरा देश किसी और के साथ अपने बिजनेस डील को करना चाहता है तो आप बढ़ चढ़कर उस देश को थ्रेटन करते हैं sanctions का। ये आप दूसरा एक आर्टिकल देख सकते हैं the Washington post का, ये 2023 का आर्टिकल है। हालांकि इसमें जो इन्फॉर्मेशन दिया गया है वो आज भी रेलिवेंट है। कहने का मतलब है कि आज भी US और यूरोपियन कंट्रीज रशिया से ही न्यूक्लियर फ्यूल खरीद रहे हैं, ना कि रशिया से न्यूक्लियर फ्यूल खरीद रहे हैं, बल्कि ऑलमोस्ट 50% से भी ज्यादा जो यूरोपियन कंट्रीज और US है वो डायरेक्टली डिपेंडेंट है रशियन न्यूक्लियर फ्यूल के ऊपर। और आज भी ये सारे देश जो बढ़ चढ़कर रशिया के ऊपर sanctions लगाए हैं वो बहुत हद तक रशिया का न्यूक्लियर फ्यूल या और भी कह ले जो रॉ मटेरियल्स परचेस कर रहे हैं, डायरेक्टली परचेस नहीं कर रहे हैं तो किसी ना किसी थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व करके आज भी परचेस किया जा रहा। ऐसे आपको कम से कम तो 50 आर्टिकल्स मिल जाएंगे वेरीफाइड इंफॉर्मेशन के साथ, जहां आपको मालूम पड़ेगा कि बस कहने के लिए रशिया के ऊपर sanctions लगाए गए हैं और वही सारे देश बढ़ चढ़कर आज भी रशिया के साथ बिजनेस कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि ये दो एग्जाम्पल पर्याप्त है ये कहने के लिए कि US से बड़ा मतलबी देश शायद इस पूरे पृथ्वी पे आपको कहीं नहीं मिलेगा और कोई नहीं मिलेगा। जैसे ही 13 मार्च को गवर्नमेंट ऑफ India और Iran ये डिक्लेयर करते हैं कि Iran और भारत 10 साल का एक कॉन्ट्रैक्ट को साइन कर रहे हैं जहां पे वो Chabahar port का टर्मिनल का इस्तेमाल करेंगे। Chabahar port Iran के सिस्तान बलूचिस्तान प्रोविंस में पड़ता है और इसका स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा हो जाता है। और ये जो स्पेसिफिक डील साइन हुआ है वो भारत के आईपीजीएल और Iran के पीएमओ के बीच में हुआ है, जिसके तहत आईपीजीएल Chabahar port में कुछ 120 मिलियन अमेरिकन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट करने वाला है। तो कहने का मतलब है कि जरूरी नहीं है कि अगर Iran के संबंध USA के साथ अच्छे नहीं है तो पूरा का पूरा दुनिया ये मान बैठे कि Iran एक बहुत ही नेगेटिव देश है। और साथ में मैं दोबारा याद दिला दूं कि आज भी चाइना Iran से ऑयल परचेस करता है और इसके बारे में तकरीबन सभी को पता है, इंक्लूडिंग US। लेकिन US कभी भी अपने जो बराबरी वाला देश है उससे ज्यादा उलझना नहीं चाहेगा। US के State Department के स्पोक्स पर्सन जिनका नाम Vedant Patel है, उन्होंने एक प्रेस ब्रीफ में कहा कि कोई भी देश Iran के साथ अगर बिजनेस करता है तो वो पॉसिबल सैंक्शन को अट्रैक्ट करता है। हालांकि यहाँ पे किसी भी तरीके से भारत का नाम डायरेक्टली नहीं लिया गया, लेकिन जो इशारा था वो डेफिनेटली भारत के तरफ ही था, या कह लें कि एक सॉफ्ट लहजे में हमें एक वार्निंग दी गई कि हम Iran के साथ अपने संबंध को मजबूत ना करें। तो यहाँ से भी हमें एक सीख मिलता है कि भारत जितना ज्यादा मेक इन India इनिशिएटिव को प्रमोट करेगा और उस पर काम करेगा, उतना ही ज्यादा हमारे पास ऑप्शंस रहेंगे कि हम अपने फॉरेन पॉलिसी को अपने हिसाब से डिजाइन और डेवलप करें। अब क्योंकि US की तरफ से एक सॉफ्ट लहजे में हमें वार्निंग दी जाती है, जिसके रिस्पॉन्स में हमारे डॉक्टर जयशंकर सर का एक बहुत ही कैलकुलेटेड तरीके से स्टेटमेंट आता है। हालांकि यहाँ पे भी इन, इन्होंने US का नाम नहीं लिया, लेकिन इन्होंने कहा, और जो कहने का मतलब था वो कुछ इस तरीके से था कि हर देश के अपने रिक्वायरमेंट होते हैं और आप जो सैंक्शन की बातें कर रहे हैं उससे पहले आप उस देश के साथ बात करें और समझें कि उस देश के अपने क्या इश्यूज हैं और वो देश सामने वाले के साथ बिजनेस क्यों करना चाहता है। और जहां पे डायलॉग और डिप्लोमेसी नहीं होता है वहां पे संबंध खराब हो जाते हैं। और US और यूरोपियन कंट्रीज को ये भ्रम है कि अगर वो किसी भी देश के ऊपर sanctions लगा देंगे तो वो देश की इकोनॉमी खत्म हो जाएगी और एज अ रिजल्ट वो देश इनके सामने घुटने टेक देगा। रिसेंटली आईएमएफ के द्वारा एक फोरकास्ट किया गया जहां पे ये बताया गया कि 16,000 sanctions के बावजूद भी रशिया की जो इकोनॉमी है वो फ्रांस, जर्मनी, यूके इनसे कहीं ज्यादा बेटर परफॉर्म करेगी। तो अगर आप इस वीडियो को कंक्लूड करना चाहें तो आपको समझ में आएगा कि जब तक भारत एक्सपोर्ट ओरिएंटेड देश नहीं बनेगा तब तक वो खुल के अपने डिसीजंस को नहीं ले सकता है। और कल को अगर किसी भी तरीके से US भारत का तारीफ करता है तो हमें सतर्क हो जाना है और हमें ये समझना है कि कहीं ना कहीं इस तारीफ के पीछे US का एक हिडन एजेंडा है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई गलती या कमी रह गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.